नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, Saya gold avenue के अगेंस्ट सन टावर की RWA ने स्पेशल रिट याचिका Supreme Court में दाखिल की है। यह याचिका इलाहाबाद उच्च न्यायालय के आदेश के खिलाफ है। सन टावर के RWA ने Supreme Court में याचिका दाखिल कर न्याय की गुहार लगाई है। यह याचिका साया बिल्डर और जीडीए के अगेंस्ट है, क्योंकि बिना जीडीए के भ्रष्ट अधिकारियों की मिलीभगत के साया बिना ओसी और एनओसी के रजिस्ट्री कैसे कर सकता है। और Saya gold avenue के अगेंस्ट राजस्व चोरी का एक मामला महानिरीक्षक राजस्व के समक्ष चल रहा है। इसके बावजूद भी Saya gold avenue की रजिस्ट्री हो रही है और Saya gold avenue की त्रिपक्षीय रजिस्ट्री होनी चाहिए थी बिल्डर, बायर और जीडीए के साथ, परंतु उच्च न्यायालय के फैसले तेरह बारह दो हज़ार इक्कीस से पहले सभी रजिस्ट्रियां बिना जीडीए की उपस्थिति के ही हुई हैं। आखिर मामला सारा एफएआर का है। एफएआर बोले तो फ्लोर एरिया रेशियो, कितने मंजिल की बिल्डिंग बनेगी और कितने टावर्स होंगे और कितना ओपन स्पेस रहेगा। Saya gold avenue ने इन सब की धज्जियां उड़ा दी हैं। हाइट ज़्यादा कर दी है, टावर ज़्यादा हैं और ओपन स्पेस कम कर दिया है। अगर Supreme Court में साया बिल्डर दोषी साबित हुआ तो क्या होगा, ये एक बड़ा सवाल है। क्या कुछ फ्लोर तोड़ दिए जाएंगे, क्या कोई टावर भी डिमोलिश किया जाएगा, या दोनों हो सकते हैं। अगर ऐसा कुछ भी हुआ तो बायर्स का क्या होगा? बायर्स चिंता ना करें, अगर ऐसा हुआ तो बायर्स को उनके पैसे साया को इंटरेस्ट के साथ वापस करने होंगे। तो दोस्तों, ये Saya gold avenue पर क्या बुलडोजर चल सकता है Supreme Court का, ये इसके बारे में मैंने ये वीडियो बनाई है। साया में जिन लोगों का भी मन है लेने का, तो वो इस बात को, इस न्यूज़ को देखने के बाद थोड़ा डिसीजन अपना सोच समझ के लें। Thank you.